पुल्वामा हमले में शहीद जवानों को शुद्धान जली अर्पित करते हुए युवा कॉंग्रेस की ओर से केंडल मार्च निकाला गया साथ ही प्रधान मंतरी मोधी के खिलाब नारेफाजी करते हुए विरोध प्रदर्शन किया गया युवा कॉंग्रेस प्रदेश अद्यक्ष कुनाल राउत विधायक विकास ठाकर गिरिश पांडव इनके मार्गदशन में एनस युआई और कॉंग्रेस के कारिकरताओ ने वेराइटी चौक सीधा बड़ी से समविधान चौक तक केंडल मार्च निकाला इस मार्च का नेतरुत नाकपर जिला विध्यारती कॉंग्रेस के उपाध्यक्ष प्रणय सेंख ठाकूर ने किया एस मार्च के दोरान प्रधान मती नरेंदर मोदी इनके खिलाव रोश व्यक्त करते वे बड़ी संख्या में मौजूद पतदी कारियों और कारिकरताओं ने जम कर नारेवासी भी की जम्मुर काश्मिर चे माजी गवर्नर शत्यपाल मली क्यानी चे स्टेटमेंट डिलेल होता कि पुल्मावाँ चे वेज जया वेज सहिनिकान ना यानी पाठोल ला होता परतू मोदी सरकार नी तया वस न देला मुए है सरवी घटना घटलीली आए आम चा प्रश्ना है कि जे 24 लोगा जे सहीध चाह लेला है ज़ानची आम चाह समनना है कि मोदी सरकार नी तया सहीध से हत्याज के लिया है जर तुम्हाला महीत होता कि बा कश्मीर मदे 86 किलो आड़ एक साल लेला है त्या लोका ना है हेली कैप्टर आणि हेली पैड आपन दूशक लोना ही एचा माक्सक कारण का है यह प्रश्णे घ्यून आज एनुसे हैचा माध्य माधून आज इते आमी कैंडल मार्च है लेंगा यहे प्रश्णे घ्यून आज पुड़े आलो लाए आज आमी बीजीपी सरकार्चा निश्यद आनी मोधी सरकार्चा निश्यद आमी कुरूंदर आलो लाए NBCN News के लिए राजशुमार मोड के साथ माहीन पठान की रिपोर्ट